नमस्कार, मैं आपकी होस्ट विभा आज आपके लिए प्याज टमाटर की बहुत ही बढ़िया चटपटी सी सब्जी की recipe लेकर के आई हूँ, जिसे आप चटनी भी कह सकते हैं क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा यमी होता है। एक बार आप इसे खाना शुरू करेंगे आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बिल्कुल सिंपल recipe है, लेकिन बहुत बढ़िया बन के तैयार होती है। तो इसे पूरा देखिएगा, recipe पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्याज टमाटर की ये चटनी बनाने के लिए हमने चार मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, इनको छील लिया है और इसका जो पीछे का हार्ड पोर्शन होता है ना, यहाँ पे इस तरह से इसको कट करके निकाल दिया है, ताकि जब हम इसे स्लाइसेज में कट करेंगे तो ये पूरी अलग-अलग हो जाएंगी। टमाटर भी चार लिए हैं लाल मीडियम साइज़ के, इन्हें भी लंबे पतले स्लाइसेज में कट करेंगे। चार हरी मिर्च ली हैं, अदरक हमने एक इंच का टुकड़ा लगभग लिया था, उसे दो तीन टुकड़ों में कट किया। इसे आप ग्रेट करके यूज कर सकते हैं या इन तीनों चीज़ों को लहसुन के साथ आठ कलियाँ हैं, अदरक लहसुन मिर्च को पीस लीजिए या तीनों को ग्रेट कर या बारीक कट करके यूज कर सकते हैं। तो ये बेसिक इंग्रेडिएंट से साथ में कुछ और मसाले भी ऐड करेंगे। यहाँ कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल गरम कर लिया था, उसमें डाल दिया हमने आधा चम्मच जीरा। जीरा डालते ही क्रैकल होने लग गया तो हमने बिल्कुल बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां, अदरक और मिर्च सभी चीज़ें मैंने काट के यूज़ की हैं, बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। इन्हें डाल दिया, इन्हें पहले हल्का सा भुन जाने देंगे, फिर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ देखिए थोड़ी ही देर में ये थोड़ा थोड़ा सा भुन चुके थे तो हमने इसमें डाल दी है सारी प्याज, चारों बारीक कटी हुई प्याजें हमने इसमें डाल दी हैं। देखिए इनको लंबे पतले स्लाइसेज में कट किया है और इन्हें हल्का सा ट्रांसपेरेंट सा होने देंगे, फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे, अभी नहीं ऐड कर रहे हैं। फिलहाल हम इसमें नमक डाल देंगे, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना भी नमक हमें यूज़ करना है ना वो इसी स्टेज पे डाल देंगे, ताकि ये जो प्याज है ये जल्दी से भुन जाए थोड़ा सा। तो अब हमने नमक डाल दिया है ना, हल्का हल्का सा बीच से इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो सारे इसके जो टुकड़े हमने कट किए थे वो अच्छे से खुल जाएंगे। तो इन्हें थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हमने कर लिया है, यहाँ आप देख पा रहे हैं कैसी हो गई हैं। और इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे सारे लंबे पतले स्लाइसेज में कटे हुए टमाटर। उससे पहले हल्का सा मसाला जैसे कि हल्दी पाउडर हमने आधा चम्मच डाल दिया है, हरी मिर्च काफ़ी सारी डाली थी तो हमने लाल मिर्च थोड़ी सी ही डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर इसे थोड़ा तीखा ही बनाना है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है उससे। तो अब हम चार टमाटर जो बड़े साइज़ के थे स्लाइस में कट कर लिया था, बढ़िया लाल टमाटर ही लेने हैं आपको, और इन्हें भी यहाँ डाल करके मिक्स कर लिया है। बहुत ही सिंपल recipe है लेकिन इतनी बढ़िया बनती है कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो इसे मिक्स किया सभी चीज़ों के साथ में, कवर करेंगे लो मीडियम फ्लेम पे, आप इसे बिल्कुल सॉफ्ट होने दीजिए।
तो इसे कवर कर देते हैं और बिल्कुल सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। बीच में एक दो बार चला लेंगे। तो यहाँ देखिए काफ़ी देर हो गई थी, हमने इसे एक बार बीच में चला दिया था। अभी मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं टमाटर, लेकिन अभी इन्हें और थोड़ा सॉफ्ट करना है। तो इस स्टेज पे हम इसमें काफ़ी सारा धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती को इसी स्टेज पे डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है इस चटनी में। आप चाहें तो थोड़ा सा बाद में गार्निशिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं, पर अभी आप इसमें ऐड ज़रूर कीजिए। अगर एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर देते हैं, बहुत बढ़िया फ्लेवर और बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इससे। इन सभी को साथ में मिक्स करेंगे, फिर से कवर करेंगे और अब हम इसे पकाएंगे। टमाटर के बिल्कुल ही मैश होने जैसी जब कंडीशन आ जाएगी इसकी, उतना पसंद पकाना है, बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। तो यहाँ थोड़ी ही देर में देखिए कितना बढ़िया सा ये सब्जी बनकर के तैयार हो गई है, कितना बढ़िया कलर आ गया है ना। और टमाटर आप देख रहे हैं बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल ही मैश हो रहे हैं। और प्याज हमने स्लाइसेस में कट की थी तो ये बिल्कुल उसमें मिक्स नहीं हुई है, हालांकि ये बिल्कुल बढ़िया से पक चुकी है और इसका ऐसे ही सॉफ्ट टेक्सचर इसमें अच्छा लगता है। तो यहाँ सब्जी देखिए कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई, बहुत ही यमी है। अब अगर आपको इसका थोड़ा गीला टेक्सचर पसंद है ना, थोड़ा सा पानी इसमें डाल करके आप उबला पानी डालिए और साथ में बॉईल कर लीजिए। और इसे हम यहाँ सर्व करने के लिए निकाल रहे हैं। ये इसी तरह से सब्जी, सूखी सब्जी बनके रेडी हो गई है, जो कि बहुत ही यमी है। तो इसे हम सर्व करने के लिए निकाल रहे हैं। कितनी कलरफुल दिख रही है और जब आप इसे एक बार बना के टेस्ट करेंगे ना, आपकी फेवरेट होने वाली है। फिर आप टमाटर की चटनी इसी तरह से बनाना शुरू कर देंगे। तो ये चटनी बन करके तैयार थी, इसे मैंने सर्व करने के लिए निकाला। ऊपर से हल्की सी धनिया की पत्ती स्प्रिंकल कर दी है और ये चटनी अब पूड़ी, पराठा, रोटी किसी भी चीज़ के साथ में खाने के लिए तैयार है। बहुत ही बढ़िया बनती है, बहुत यमी लगती है। जिसे भी आप खिलाएंगे, खुद खाएंगे, सबको पसंद आएगी। तो जब पसंद आई ये सब्जी तो कमेंट करके मुझे बताएं recipe कैसी लगी। मिलते हैं एक नई recipe के साथ में। Till then bye bye, have a nice day.